युद्द से युकरेन में दभाई दिख रही है, इर्पिन से एक वीडियो सामने आया है, शेहर में हजारों की तदात में गाडिया जल गई है, वीते दिनों रूस की सेना ने इर्पिन में कहर ढ़ाया है कई दिन तक शेहर में रूसी सेनिकों ने जोरदार खमने किये और इनी हबलों की ये तस्वीरा आप देखे किस तरीके से हजारों की तदात में कई गाडिया पूरी तरीके से नश्ट होती हुई दिखाईते रही है, ये गाडियों का धेर जो कि अब पूरी तरीके से हो चुकी है, और इसलिए चुरूस ने इस बात से साफ इड़कार कर दिया है कि पोलेंड और वल्गेरिया की गैस सप्लाई बंद करना किसी भी तरह की गैस ब्लाकमेलिंग है, ये भी साफ हो गया है कि पुतिन की शर्ते ना मानने वाले यूरोप के देशों पर अगला एक् पुरेन की जंग में जो भी उनके साथ नहीं है, उन्हें इसकी कीमक भुकतनी होगी, यूरोप की लाइफलाइन को ही पुतिन ने काटने की तयारी कर ली है, आक्शन तो केवल बलगेरिया और पॉलेंड पर किया, लेकिन इसका असर पूरे यूरोप में हो रहा है, बलकि य जंग छड़ते ही प्रतिबंद लगा भी दिये गए, लेकिन उन प्रतिबंदों से लड़ रहे रूस के सामने अब प्रतिबंदों पर प्रहार करने के अलावा दूसरा कोई विकल्प नहीं है, अब ना तो उन्हें किसी का डर है और ना ही कोई संकोच, बलकि जंग के शुर किदारों की कमी नहीं है, क्योंकि पुतिन पहले से कुटनितिक जंग की तयारी में थे, रूस ने चीन और भारत के साथ कच्छे तेल की डील पहले से ही कर ली है, उर्जा से जुड़ी ये दोनों डील रूस के लिए बेहत एहम है, जबकि यूरोप की कमर तोड़ने वाली ह खबर है कि बलगेरिया और पॉलेंग पर पुतिन का आक्शन पूरे यूरोप की नींद उड़ाने वाला रहा, गैस के लिए रूस पर निर्भर देश अब यूकरेन की जंग में रूस के खिलाब बोलने से भी घबरा रहे हैं, खबर है कि यूरोप की चार तेल कम्प्रिया पहले ही रूस को रूबल में पेमेंट कर चुकी है, यूरोप की दस तेल कम्प्रियां ऐसी हैं जो रूस के बैंकों में खाता खुलवा चुकी है, जिसके जरिये रूबल में गैस की पेमेंट की जा सके, यूरोप के कुल 23 देश ऐसे हैं, जिनने रूस की नाचुरल गैस प रूस से ही पहुंचती है इनका नाम है चेक गणराजे और लात्विया दोनों नाटों की सदसे हैं और हर दिन पुतिन को कोशते हैं लेकिन रूस की ही गयास पर पूरी तरह निर्बर है हंगरी अपनी जरूरत की 95 प्रतिशत गयास रूस से लेता है जबकि स्लोवाकिया 85 प्र बल्गेरिया और पॉलेंड की सप्लाई तो काटी जा चुकी है लेकिन सप्लाई जब तक चल रही थी तब तक बल्गेरिया 85 प्रतिशत और पॉलेंड 54 प्रतिशत गयास की सप्लाई रूस से ले रहा था फिनलैंड की बात की जाए तो फिनलैंड ऐसा देश है जो अभी ना जर्मनी का जर्मनी यूरोप का सबसे ताकतवार मुल्क माना जाता है नाटो में भी और यूरोपीन यूनियन में भी जर्मनी का अच्छा खासा दबदबा है जबकि जंग से पहले तक जर्मनी को रूस का भी दोस्त माना जाता था और खबर है कि जंग से पहले तक जर्मनी अपी ज़रूरत की 66% गैस रूस से लेता था जंग जब शुरू हुई तब भी नाचुरल गैस की 55% सप्लाई जर्मनी तक रूस से ही आ रही थी और अब भी जर्मनी ने नैचरल गैस का रूस से इंपोर्ट बंद नहीं किया है हाँ लेकिन दावाद जरूर किया है कि ये साल खत्म होने तक रूस से गैस का इंपोर्ट पूरी तरह से बंद कर दिया जाएगा साथ में ये भी कहा गया है कि गर्मिया खत्म होने से पहले रूस से गैस की खरीद आधी कर दी जाएगी लेकिन हकीकत ये है कि जंग छिडने के बाद तो जर्मनी ने रूस से गैस की खरीद और भी जाता बढ़ा दी अभी भी जर्मनी की गैस की खरीद काफी उचे स्तर पर बनी हुई है जर्मनी की कोशिश है कि वो अपने नाचुरल गैस के भंडार को पूरी तरह से भर ले जर्मनी की इसी नीती को यूरोप में उसके डबल स्टैंडर भी कहा जा रहा है मतलब यह कि जिस वक्त जैलन्स की यूरोप का साथ मांग रहे थे रूस से गैस की खरीद रोकनी की अपील कर रहे थे उस वक्त भी जर्मनी रूस की जेब भर रहा था खबर है कि 24 अपरेल की जंग के बाद से ही जर्मनी ने गैस के लिए रूस को 910 करोड यूरो यानि की करिब 73,000 करोड रुपे का बुक्तान किया है और यही वो पैसा है जो युक्रेन की जंग की दौरान भी व्लादिमेर पुतिन की हर नीती को काम्याब बना रहा है यही वो दाव है जो इस जंग में पुतिन की हर चाल को पूरी तरह सटीक बना रहा है गैस पर पुतिन की गेम प्लान को पूरे यूरोप को बाट कर रख दिया है जबकि यूरोपियन यूनियन की एक जुटता उनकी सबसे बड़ी ताकत हुआ करती थी यूरोपियन की जंग शिरू होते ही पहला बटवारा ये हुआ कि यूरोप में कौन सा मुल्क नाटो का सदस्य है और कौन सा मुल्क नाटो का सदस्य नहीं है दूसरा बटवारा हुआ रूस के समर्थक और रूस के विरोधियों का अभी भी ये बटवारा कम नहीं हुआ। जर्मनी की तरफ यूरोप के देशों का बढ़ता हुआ अविश्वास पुतिन की बड़ी जीत है। खबर है कि यूरोप के कई देशों में गैस की बढ़ती कीमतें हाहकार पैदा कर चुकी है। महंगाई की वज़ा से तरा ही माम है। उपर से गैस की अगर किलत हो गई तो हालाग बेकाबू हो जाएंगे। कुछ देशों में तो राजनितिक उठापटक का दौर भी केवल गैस की किलत की कारण शुरू हो चुका है। उधर जंग के बीच इटली की राजदानी रोम में युक्रेन की रहने वाले कुछ बच्चों ने बलून से बने टैंक को ध्वस्त किया। बताया ये गया है कि कम्भीर विमारियों से जूज रहे इन बच्चों को युद्ध शुरू होने से पहले ही इलाज के लिए इटली भेजा गया था। जिन्होंने राजदानी रोम की बलून म्यूजियम में मौजूद बलून से बने एक टैंक को नश्ट किया। उन बच्चों ने बड़े ही उतसाह से एक एक कर सभी बलून फोड़ दिये। बताया गया कि इस अनोखे टैंक को जंग की शुरूआत से पहले ही बनाया गया था। लेकिन युक्रेन पर हमले के बाद रूस को संदेश देने के लिए ही इन बच्चों को खास तौर पर वहां ले जाया गया। बाद में ये बच्चे इस म्यूजियम के दूसरे हिस्से में पहुँचे जहां उन्होंने धेर सारे बलून के साथ खूब मस्ती भी की। यही नहीं खबर है कि रूसी हमले में घायल हुए सैंकडों बच्चों को अब तक इटली भेजा जा चुका है। राजसानी दिली में कोईली की किलत की वज़ा से बिजली संकट का जटका लगने वाला है। में ग्लोबल पाटिदार बिजनस समिट का भी उद्खाटन करेंगे। राश्वपती रामनात कोविंद आज सुप्रीम कोट और सभी राज्यों के हाई कोट की मुख्या नयाधीशों को देंगे रातरी भोज। रात आट बजे राश्वपती भवन में रातरी भोज का आयोज़। बलगेरिया के प्रधान मंद्फी किरल पेटकोफ ने रास्दानी कीव के आसपास तभाई का जायजा लिया। इसके साथ ही एत्विन में तभाई देखी गई। जलन्सकी से मुलाकात के बात बल्गेरिया के प्रधान मंत्री ने यूरोप के देशों से रूसी गैस का उप्योग बंद करने की अपील की और कहा कि हम ये सब देखकर भी उदासे नहीं रहे सकते। हम ये नहीं कह सकते हैं कि कुछ लोग मर रही हैं लेकिन इसमें हमें कोई दिल्चस्पी नहीं है। ये बल्गेरिया के प्रधान मंत्री ने कहा है इसके साथ ही मुलाकात भी जलन्सकी के साथ करते हुए नसर आये। उद्धा युक्रेइन पर रूस के हमने की एक और बड़ी वज़ा साब्याई है।